हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम स्टार्ट करेंगे एक्सरसाइज 5.3 के लिए आपके पास concept introduction part of this exercise 5.3 finding square root. अब जैसे अभी तक अपन क्या पढ़ रहे थे, स्क्वायर्स पढ़ रहे थे, स्क्वायर कैसे बनाते हैं स्क्वायर लेके। अब उसका जस्ट रिवर्स पढ़ेंगे, उल्टा पढ़ेंगे। क्या है, Finding Square Root. अब Square Root क्या होता है, जैसे कि हमें पता है कि वन का जो स्क्वायर होता है वो वन होता है, टू का स्क्वायर कितना होता है, फोर होता है, थ्री का स्क्वायर क्या होता है, नाइन। तो ये जो नाइन आया है, तो Square Root अगर मैं निकालूं नाइन का, क्या निकालूं, Square Root निकालूं, तो Square Root का सिंबल होता है ये। अगर Square Root निकालूं इस नाइन का, तो ये नाइन जिससे बना है थ्री, वो वैल्यू आ जाएगी यहाँ पर। लेकिन सर हमें तो इन सबके याद करने पड़ेंगे, यहाँ पे कोई ना कोई मेथड है इसके लिए, देखते हैं क्या है। अब देखो यहाँ पर फोर का जो रूट होता है ना, वैसे तो कायदे से plus minus two, two values निकल के आती है, एक तो प्लस का टू और एक नेगेटिव टू। नेगेटिव टू अभी आपके सिलेबस में नहीं है, क्लास नाइन टेंथ और वैसे भी इलेवेंथ के ना ज्यादा यूज दिखेगा आप लोगों को इसका। अभी हम केवल पॉजिटिव वैल्यू कंसिडर करके चल रहे हैं, ठीक है। जैसे कि हमने पढ़ लिया फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव हुआ है ना, तो रूट ट्वेंटी फाइव जो होगा ना वो फाइव होगा। हमने पढ़ लिया सिक्स का स्क्वायर जो है थर्टी सिक्स हुआ। तो Square Root या रूट एक ही बात है ना, मैं अगर Square Root बोलूं या रूट बोलूं तो समझ जाना आप, है ना, इसकी बात कर रहा हूँ सिंपल की। थर्टी सिक्स क्या हो जाएगा आपके पास, सिक्स हो जाएगा। अभी हम जो पढ़ रहे हैं ना वो क्या है, Perfect Square Root पढ़ रहे हैं हम। क्या पढ़ेंगे हम, Perfect Square Root पढ़ेंगे इस क्लास के अंदर मेनली, मतलब जिनके निकल सकते हैं। आप कहोगे सर रूट थ्री कितना होता है, वैसे तो होता है one point seven three two, but अभी नहीं है आप लोगों के लिए, ठीक है। आगे देखो, अब इसको फाइंड करने के लिए हमारे पास टू मेथड्स हैं, एक तो फैक्टराइजेशन मेथड है और एक रिपीटेशन सब्सट्रैक्शन मेथड है। इसमें क्या होता है, हमें जैसे मान लो पूछ लिया कि रूट एट्टी वन जो है उसका आंसर क्या आएगा, पहली चीज तो ये, और दूसरी चीज कि ये क्या Perfect Square Root निकल सकता है इसका या नहीं निकल सकता। तो आपको कुछ नहीं करना है, इक्यासी को सक्सेसिव और नेचुरल नंबर से सब्सट्रैक्ट करते हुए चलना है। क्या करना है, सक्सेसिव और नेचुरल नंबर जो कि स्टार्ट करते हो वन से। तो सबसे पहले मैं 81 को वन से माइनस करूंगा, कितना आया मेरे पास, 80 आया। 80 को किससे माइनस करूंगा, वन के बाद जो आपका सक्सेसिव ऑड नंबर होता है कौन सा होता है, थ्री, कितना हो गया 77। 77 को माइनस करेंगे इसके बाद वाले नंबर से यानी फाइव से, जो कि 72 आएगा। फिर 72 को करेंगे इसके बाद वाले सेवन से सिक्सटी, ऐसे करते हुए चलना है आपको। फिर ऐसे नाइन इलेवन, ये तब करते हुए चलना है जब तक कि जीरो ना आ जाए। मान लो ये जीरो ना आके ये 17 की जगह मान लो यहाँ पर 18 होता, मान लो ऐसा 18 होता, तो ये वैल्यू कितना होता, माइनस वन होता। अगर यहाँ पर नेगेटिव वैल्यू निकल के आ जाए आपके पास, है ना, इसका मतलब ये पहली बात तो Perfect Square Number है ही नहीं है, तो फिर हमें इसको फाइंड ही नहीं करना है, हमारी सिलेबस में नहीं है ये। और अगर जीरो आ जाता है तो इन स्टेप्स को काउंट करो कितने टाइम्स ये आया है, one two three four five six seven eight nine time में जाके जीरो आया है, इसका मतलब रूट एटी वन इक्वल्स टू कितना होगा, नाइन होगा। और आपको पता होगा देखो नाइन का स्क्वायर कितना होता है, एट्टी वन ही तो होता है। देखो नाइन आ रहा है नहीं आ रहा है। तो ये फर्स्ट मेथड है, इसको रिपीटेड सब्सट्रैक्शन मेथड कहते हैं। दूसरा मेथड क्या है हमारे पास, फैक्टराइजेशन वाला मेथड है। जैसे यही वैल्यू ले लेता हूं मैं आपके सामने 81 है ना, मान लो 81 है, मैंने यहाँ पर बनाया ये एलसीएम वाला, एलसीएम बनाया ना, सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू जिससे डिवाइड हो सकता है, टू से होगा नहीं, थ्री से होगा, थ्री से, थ्री टू जा सिक्स, एट में सिक्स गया टू वन, थ्री सेवन जा ट्वेंटी। एलसीएम लेना आता है सभी को, क्या करते हैं थ्री से एट्टी वन को डिवाइड देते हैं, पूरा पूरा डिविजिबल हो जाए तो जो क्वेश्चन होता है ना, क्वेश्चन ये ये यहाँ लिख देते हैं, फिर वापस डिवाइड देते हैं, थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, फिर थ्री थ्री जा नाइन, फिर थ्री वन जा थ्री, जब तक वन ना आ जाए तब तक करना होता है। अब ये जो रूट एटी वन है उसकी जगह मैं रूट में क्या लिख सकता हूँ, three multiply three multiply three multiply three. अब आपको कुछ नहीं करना, ये रूट हटाना है। अब इसको हटाने का कंसेप्ट क्या है, जो टू टू पेयर्स के अंदर, मतलब जो पेयर्स के अंदर डिजिट आ रही है ना उसे एक बार लिख दो बाहर, फिर जो पेयर में आ रही है उसे एक बार लिख दो। अगर केवल एक डिजिट है यहाँ पर, उसका कोई पेयर नहीं है तो वो रूट में रहेगी, फिर वो परफेक्ट स्क्वायर नंबर है ही नहीं पहली बात तो, ठीक है। तो थ्री मल्टीप्लाई थ्री कितना होता है, नाइन। तो देखो रूट एटी वन का आंसर कितना आ गया मेरे पास, नाइन आ गया। तो ये दोनों मेथड समझ में आया आपको। एग्जामिनर आपको कोई भी मेथड यूज करने को बोल सकता है, तो आपको दोनों मेथड सीखने पड़ेंगे भैया ना। अगर वो बोलते हैं प्राइम फैक्टराइजेशन से करो तो आप ये कर लेना, और रिपीटेड सब्ट्रैक्शन बोले तो पीछे वाला कर लेना, और बोले किसी से भी करो आंसर निकालो तो आप किससे भी करके आंसर निकाल देना, समझ में आया। तो prime factorization of its square यहाँ पर निकाल रखा है, हर वैल्यू का मैंने 81 का निकाल के दिखाया केवल आपको, ठीक है। बताओ कोई डाउट है क्या यहाँ तक? तो ये कंप्लीट पार्ट आपको डिस्कस किया है मैंने एक्सरसाइज 5.3 के लिए। ये सब अगर आपने समझ लिया तो एक्सरसाइज 5.3 आप इजीली निकाल लोगे, ठीक है। नेक्स्ट हम मिलेंगे एग्जाम्पल, इसके जो एग्जाम्पल नंबर 4 है वहां से।